नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
pradhan mantri Jan Samman yojana के तहत सभी के खाते में नब्बे हजार की राशि जमा करा रही है केंद्र सरकार। इसका कारण है यूट्यूब पर वायरल वीडियो, जिसमें यह दावा किया जा रहा है कि सरकार सभी के खाते में नब्बे हजार रुपये डालने वाली है। बता दें कि इस वीडियो के वायरल होते ही पीआईबी ने इसका fact check किया है। fact check में यह बताया गया है कि यह बिल्कुल गलत है, सरकार की ऐसी कोई योजना नहीं है और सरकार किसी के भी अकाउंट में नब्बे हज़ार रुपये नहीं डाल रही है। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में मानसून की वापसी में एक सप्ताह तक की देरी हो सकती है। मानसून की वापसी में देरी के कारण राज्य के कई हिस्सों में रुक रुक कर अब भी मानसून की बारिश जारी है। बता दें कि राज्य में हल्के से मध्य दर्ज की छिटपुट वर्षा हो सकती है। कक्षा आठवीं, नौवीं व ग्यारहवीं की बोर्ड परीक्षा फरवरी माह में। वर्ष 2021 की कक्षा आठ, नौ व ग्यारहवीं की बोर्ड परीक्षा फरवरी में लेने की तैयारी की जा रही है। बता दें कि इस वर्ष 2020 में कक्षा आठ व नौ की परीक्षा जनवरी में हुई थी। कोविड 19 के कारण अगले वर्ष की सभी बोर्ड परीक्षाओं में विद्यार्थियों को एक माह का अतिरिक्त समय देने पर विचार किया जा रहा है। जैक सचिव ने परीक्षा फॉर्म जमा करने से लेकर परीक्षा के आयोजन तक की तैयारी को लेकर जिला शिक्षा पदाधिकारी के साथ विचार विमर्श किया, जिसमें कक्षा आठ की बोर्ड परीक्षा को लेकर सभी जिला से 20 अक्टूबर तक विद्यार्थियों की संख्या उपलब्ध कराने को कहा गया है। बता दें कि अगले वर्ष 2021 में मैट्रिक और इंटर की परीक्षा भी फरवरी के बदले मार्च में लेने की तैयारी है। झारखंड में पाँच सौ चौहत्तर नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो बोकारो से सैंतालीस, चतरा सात, देवघर छः, धनबाद बयालीस, दुमका एक, पूर्वी सिंहभूम पैंतालीस, गढ़वा आठ, गिरिडीह बारह, गोड्डा नौ, गुमला पंद्रह, Hazaribag ग्यारह, जामताड़ा पाँच, खूंटी तेईस, कोडरमा उन्नीस, लातेहार ग्यारह, लोहरदगा एक, पलामू एक, रामगढ़ छः, रांची दो सौ छियासी, साहेबगंज नौ, सरायकेला खरसावां पाँच, सिमडेगा दो और पश्चिमी सिंहभूम से तीन मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या बानवे हज़ार पाँच सौ पच्चीस है, जबकि तिरासी हज़ार पाँच सौ इकहत्तर लोग स्वस्थ हुए और सात सौ सतासी की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या इकहत्तर लाख उन्नीस हज़ार दो सौ सतासी है, जबकि इकसठ लाख छियालीस हज़ार चार सौ एक लोग स्वस्थ हुए और एक लाख नौ हज़ार एक सौ चौरासी की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस सड़सठ हज़ार सात सौ छिहत्तर मिले हैं। झारखंड में रविवार को तीन की मौत हुई है, जो धनबाद से दो और पूर्वी सिंहभूम से एक की मौत हुई है। रविवार को सात सौ छियासठ मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। बता दें कि झारखंड में कुल एक्टिव केस इक्यासी सौ पचास शेष रह गए हैं। राज्य में स्वस्थ हुए मरीज इस प्रकार हैं: बोकारो छियालीस, देवघर ग्यारह, धनबाद चौवालीस, दुमका एक, पूर्वी सिंहभूम एक सौ बारह, गढ़वा अठारह, गिरिडीह बारह, गोड्डा बीस, गुमला एक सौ नौ, Hazaribag इक्यावन, जामताड़ा छः, खूंटी सत्रह, लोहरदगा एक, रामगढ़ छः, रांची दो सौ चौवालीस, सरायकेला खरसावां सोलह, सिमडेगा दो और पश्चिमी सिंहभूम से पचास मरीज स्वस्थ हुए हैं।
कक्षा आठवीं में फेल चालीस हजार विद्यार्थियों को 20 प्रतिशत ग्रेस मार्क देकर किया जाएगा पास। आठवीं बोर्ड परीक्षा 2020 में असफल विद्यार्थियों को ग्रेस मार्क्स देने की तैयारी की जा रही है। बता दें कि विद्यार्थियों को 20 फीसदी तक ग्रेस मार्क्स दिया जा सकता है। इस संबंध में झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को प्रस्ताव भेजा है। बता दें कि आठवीं बोर्ड परीक्षा में लगभग बयालीस हजार विद्यार्थी असफल हुए थे। जैक द्वारा भेजे गए प्रस्ताव के अनुरूप 20 फीसदी तक ग्रेस मार्क्स देने में इसमें से चालीस हजार विद्यार्थी कक्षा नौ में प्रमोट हो जाएंगे। धोनी की बेटी जीवा को धमकी देने वाला गुजरात में पकड़ाया। टीम इंडिया के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी की पाँच साल की बेटी को कथित रूप से धमकी देने वाले 16 साल के किशोर को रविवार को गुजरात के कच्छ स्थित मुंद्रा में पकड़ लिया गया है। इस लड़के को मुंद्रा के नामना कपाया गांव से पकड़ा गया है। उसे रांची पुलिस के हवाले कर दिया जाएगा। अब डिजिटल एक्सरे से पाँच मिनट में कोरोना की जांच। कोरोना की जांच महज पाँच मिनट में डिजिटल एक्सरे के माध्यम से संभव हो सकेगी। छाती के एक्सरे मात्र से जहां संक्रमण की अद्यतन स्थिति की जानकारी मिल जाएगी, वहीं इसमें लागत भी महज तीन सौ रुपये ही आएंगे। बता दें कि जांच की इस विधि को कोविन नेट का नाम दिया है, जिसे अमेरिका के अटलांटा शहर में बतौर सॉफ्टवेयर इंजीनियर कार्यरत सुमित कुमार ने अपने चिकित्सक पिता हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर सतीश कुमार के सहयोग से विकसित किया है। कृषि में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मिलेगा रोजगार मंत्री। कृषि मंत्री बादल ने रविवार को अपना जन्मदिन मनाया और किसानों के घर तक खुशहाली पहुंचाने का संकल्प लिया। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार की ओर से किसानों की कर्ज माफी की प्रक्रिया पूरी की जा रही है। किसानों को समय पर बीज और खाद मिले, इसके लिए भी विभागीय अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए गए हैं। कोरोना काल के बाद कृषि के माध्यम से अधिक से अधिक लोगों को रोजगार के अवसर मिले, इसकी तैयारी की जा रही है। आने वाले समय में सरकार की यह कोशिश होगी कि कृषि, मत्स्य पालन, पशुपालन और सहकारिता के माध्यम से अधिक से अधिक लोगों को रोजगार मिल सके। नौकरी की मांग को लेकर मोराबादी मैदान में धरने पर बैठे झारखंड के युवा। मोराबादी मैदान में इन दिनों राज्य भर के हजारों युवाओं का जमावड़ा लगा है। रोजगार की मांग को लेकर युवा यहां जुटे हैं। इनमें जे टेट उत्तीर्ण शिक्षक बहाली मोर्चा 2016, गृह रक्षा वाहिनी लातेहार के नौ चयनित अभ्यर्थी, झारखंड सशस्त्र पुलिस सामान्य आरक्षी बहाली, झारखंड गृह रक्षा वाहिनी रांची के चयनित अभ्यर्थी सम्मिलित हैं। बता दें कि चार संगठनों के 2000 से अधिक युवा मोराबादी में जुटे हुए हैं। रांची में 12 अक्टूबर से दौड़ने लगेंगी सिटी बसें, किराया दस रुपया। राजधानी रांची में सोमवार से सिटी बसें दौड़ने लगेंगी। इस संबंध में नगर आयुक्त मुकेश कुमार ने आदेश जारी कर दिया है। लॉकडाउन से पहले इन बसों पर पाँच रुपये किराया लिया जा रहा था, मगर अब इन पर दस रुपये किराया लिया जाएगा। बस चालकों का कहना है कि अब वो बसों पर क्षमता की आधी सवारी ही बैठा सकेंगे, इस वजह से पाँच रुपये में बस नहीं चल पाएगी।
कृषि कानून को झारखंड में लागू नहीं होने देंगे कांग्रेस व झामुमो। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने केंद्र से पारित नए कृषि कानून का विरोध करते हुए इसे किसानों के लिए काला कानून बताया है। पार्टी में महासचिव सह प्रवक्ता सुप्रीमो भट्टाचार्य ने शनिवार को बरियातू स्थित पार्टी कार्यालय में प्रेस वार्ता में इस कानून का विरोध किया और घोषणा की कि राज्य में किसी भी कीमत पर इसे लागू नहीं होने दिया जाएगा। शिक्षकों की नौकरी बचाने का वादा कर फंसी झारखंड सरकार। झारखंड हाई कोर्ट के स्तर से नियोजन नीति खारिज होने के बाद जब शिक्षकों की नौकरी जाने का खतरा सामने आ गया तो सरकार ने सभी की नौकरी बचाने का वादा कर दिया, लेकिन अब नियमों के दायरे में सरकार के सामने बड़ी चुनौती आ गई है। बता दें कि अगर शिक्षकों की नौकरी बचाई गई तो शत प्रतिशत आरक्षण की बात प्रमाणित हो जाएगी। इसके खिलाफ कई ऐसे मामलों में सुप्रीम कोर्ट फैसले दे चुका है। असमंजस में फंसी सरकार ने इस मसले पर अब महाधिवक्ता से परामर्श मांगा है। घंटी आधारित संविदा पर नियुक्त शिक्षकों को 31 मार्च तक मिला विस्तार। कोविड 19 की महामारी को ध्यान में रखते हुए उच्च तकनीकी शिक्षा एवं कौशल विकास विभाग द्वारा विश्वविद्यालयों के स्नातकोत्तर विभागों एवं अंगीभूत महाविद्यालयों में स्वीकृत के विरुद्ध रिक्त पदों पर घंटी आधारित संविदा पर नियुक्त शिक्षकों के पैनल का अवधि विस्तार 31 मार्च 2021 तक करने संबंधी मंत्रिपरिषद के लिए संलेख प्रारूप प्रस्ताव पर मुख्यमंत्री Hemant Soren ने अपना अनुमोदन दिया है। वकीलों को प्रैक्टिस ब्यौरा का आखिरी मौका 15 नवंबर तक। राज्य के वकीलों को अपनी नियमित प्रैक्टिस ब्यौरा और प्रमाण पत्रों का सत्यापन कराकर बार काउंसिल ऑफ इंडिया को रिपोर्ट भेजने का अंतिम अवसर दिया गया है। बार काउंसिल ने इसके लिए 15 नवंबर की तिथि निर्धारित की है। जैप व आईआरबी की तेईस कंपनियाँ bihar chunav में होगी तैनात। बिहार विधानसभा चुनाव में जैप व आईआरबी की तेईस कंपनियाँ की तैनाती होगी। पुलिस मुख्यालय के आदेश के बाद जैप व आईआरबी के अलग अलग बटालियनों से जवानों की तैनाती की जा रही है। बता दें कि राज्य पुलिस मुख्यालय के आदेश के बाद जैप मुख्यालय ने इको कंपनी का गठन किया है। जैप व आईआरबी के सभी कमांडेंट के द्वारा बिहार जाने वाले जवानों व कंपनी के प्रभारियों की सूची तैयार कर ली गई है। बता दें कि इसके तहत कुल सत्रह सौ इकहत्तर पुलिसकर्मी को बिहार भेजा जाएगा। Bihar chunav को लेकर सीमावर्ती थानों को विशेष चौकसी का निर्देश। बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर झारखंड के कोडरमा जिला अंतर्गत सीमावर्ती थाना में अपराध व शराब तस्करी की बढ़ते मामलों ने पुलिस की चिंता बढ़ा दी है। पिछले एक पखवाड़े में ऐसा शायद ही कोई दिन होगा जब सीमावर्ती थाने से शराब तस्करी के मामले नहीं पकड़े गए हो। शनिवार शाम इस मामले को लेकर पुलिस अधीक्षक कार्यालय में आयोजित अपराध समीक्षा बैठक में इस पर खास चिंता व्यक्त करते हुए विशेष सतर्कता बरतने का निर्णय लिया गया।
हेमंत सरकार के कुशासन से उब चुकी है जनता, दीपक प्रकाश। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष एवं सांसद दीपक प्रकाश ने कहा कि राज्य की जनता हेमंत सरकार के कुशासन से उब चुकी है और नौ महीने के कार्यकाल में ही जनता बदलाव चाहने लगी है। प्रकाश ने रविवार को कहा कि उपचुनाव में जनता बदलाव का ट्रेलर दिखा देगी। यह उपचुनाव विकास बनाम भ्रष्टाचार की लड़ाई है। हेमंत सरकार में अवैध व्यापार का बढ़ावा, सीता सोरेन ने भी स्वीकारा रघुवर दास। झारखंड की राजनीति में अवैध व्यापार अड्डा बन चुका है। वर्तमान हेमंत सरकार के कार्यकाल में अवैध व्यापार को बढ़ावा मिला है। यह बात विपक्ष ही नहीं, सत्ताधारी दल के पार्टी महासचिव और पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष शिबू सोरेन की बड़ी बहू जामा विधायक सीता सोरेन ने भी स्वीकारा है। उक्त बातें प्रेस वार्ता आयोजित कर पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने रविवार को कही। सेवा भारती ने ग्यारह बेरोजगारों के बीच किया ठेला गाड़ी का वितरण। सेवा भारती ने कल्पतरु स्वावलंबन योजना और पैराडाइज रांची के सहयोग से रविवार को रांची के बिरसा चौक स्थित सेवा निकेतन में ग्यारह बेरोजगार महिला पुरुष को ठेला गाड़ी प्रदान किया है। मौके पर सेवा भारती के प्रांतीय सचिव ऋषि पांडे ने बताया कि इसके पूर्व भी स्थानीय बेरोजगार लोगों को रोजगार से जोड़ने के लिए ठेला गाड़ी सौंपा गया है। कांग्रेस 12 अक्टूबर को हाथरस कांड के खिलाफ सोशल मीडिया के माध्यम से अभियान चलाएगी। झारखंड कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष रामेश्वर उरांव ने कहा है कि बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का नारा देने वाली भाजपा का खुद के शासित प्रदेशों में विधि व्यवस्था का जो हाल देखने को मिला है और हाथरस कांड के खिलाफ speak up for human safety के तहत 12 अक्टूबर को सोशल मीडिया के माध्यम से देशव्यापी अभियान चलाने का निर्णय लिया है। सीबीएसई की परीक्षा फॉर्म भरने के लिए अभिभावकों को नहीं लगाने होंगे स्कूल के चक्कर। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की परीक्षा के फॉर्म भरने के लिए अब अभिभावकों को स्कूल के चक्कर नहीं लगाने होंगे। बच्चों और अभिभावकों के हस्ताक्षर के बिना ही इस बार सीबीएसई दसवीं और बारहवीं बोर्ड का परीक्षा फॉर्म भरा जाएगा। बता दें कि कोरोना संक्रमण के मद्देनजर सीबीएसई की तरफ से इस बदलाव की घोषणा की गई है। तमिलनाडु से 22 लड़कियों को सरकार ने कराई घर वापसी। तमिलनाडु में लॉकडाउन का फायदा उठाकर झारखंड की 22 लड़कियों से जबरन सिलाई और कटाई काम कराया गया। उन्हें छह महीना से अपने घर झारखंड वापस लौटने की चाह थी, लेकिन कन्याकुमारी स्थित यूनिसोर्स ट्रेड इंडिया कंपनी प्रबंधन उनकी बातों को अनसुना करता रहा। उनसे ओवर टाइम कराया, यहां तक कि लड़कियों की अपने अभिभावकों से बामुश्किल बात हो पाती थी। बता दें कि जब व्यक्तिगत रूप से सफलता नहीं मिली तब लड़कियों के अभिभावकों ने श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता से संपर्क किया। मंत्री के आदेश पर राज्य प्रवासी श्रमिक नियंत्रण कक्ष रांची ने स्थानीय एनजीओ की मदद से संबंधित कंपनियों से संपर्क किया और सभी लड़कियों के सफल वापसी कराई।
Hemant Soren के छोटे भाई बसंत सोरेन 12 को करेंगे नामांकन। मुख्यमंत्री Hemant Soren के छोटे भाई झामुमो प्रत्याशी के रूप में dumka chunav के लिए सोमवार 12 अक्टूबर को नामांकन करेंगे। बता दें कि नामांकन में मुख्यमंत्री Hemant Soren भी उपस्थित रहेंगे। एनआईए ने लातेहार के ठेकेदार के घर से जब्त किए दो करोड़ सत्तर लाख रुपए। लातेहार जिला के चंदवा में 22 नवंबर 2019 की रात नक्सलियों के हमले में एक एएसआई सहित चार पुलिसकर्मी के मारे जाने के मामले का अनुसंधान कर रही राष्ट्रीय जांच एजेंसी को चंदवा के ठेकेदार के यहां छापेमारी में दो करोड़ सत्तर लाख रुपए नकद मिले हैं। बताया जा रहा है कि यह राशि भाकपा माओवादी के रीजनल कमांडर और 15 लाख रुपए के इनामी रविंद्र गांजू तक पहुंचाने थी। धन्यवाद। हमें आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि झारखंड सरकार क्या कदम उठाए ताकि झारखंड के बेरोजगार युवाओं को जल्द से जल्द रोजगार मिल सके और झारखंड सरकार के वादे भी पूरा हो सके। वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। धन्यवाद।